नमस्कार, प्रस्तोत है आचारे चतुरसेन शास्त्री जी के द्वारा लिखावा उपन्यास सोम नात का तीसवा भाग अध्याय पाटन की ओर फत्य मुहम्मद का अपनी प्रेयसी को लेकर इस प्रकार एका एक गायब हो जाना अमीर महमूत की समझ में ही ना आया शोबना के कौशल की उसने कलपना भी न की थी अमीर फत्य मुहम्मद पर बहुत खुश था उसी की साहेता से उसे यह महतोपुन विजय प्राप्त भी थी अब इस समय जबकि उसे बड़े बड़े इनाम की आशा थी वह क्यों और कैसे और कहां गायब हो गया बहुत से कलपनाएं अमीर ने की गोईंदे छोड़े परन्तु फत्य मुहम्मद का सुराग न लगना था और न लगा अब व्यर्थ खंभात में समय नश्ट ना करके उसने सब लशकर लेकर पाटन की ओर कूच किया उसे लूटे हुए उस अटूट धन की बहुत चिंता थी जिसे वह सेनापती महमूद और अपने उस्ताद अलबरुनी की देख रेख में पाटन भेज चुका था वो अपनी मूल सेना से भी देर तक प्रिथक नहीं रहना चाता था यहां यदधपी उसे विजय मिली थी उसकी समझ से उसकी प्राणों से प्रिया चौला देवी भी उसके हाथ आ गई थी परन्तो उसने पहली बार ही अपनी सहस्र विजय यात्राओं में निरीह नागरिकों का जम कर मुकाबला करने का सउत्साह देखा इससे वह भैभीत हो गया था उसकी प्रधान मोहिम फत्य हो चुकी थी उसके प्रतेक सिपाही के जीनों में सोना चांदी और जर जवाहरात भर चुके थे अब किसी का मन लड़ने में नहीं अपने घर लोट कर मौज मजा करने में था अपने बरबर सिपाईयों की मनिवृति वह खूब समझता था तथा इन भेडियों को पालने का धंग भी वा जानता था इससे उसने लोटने में देर करना ठीक नहीं समझा शोबना ने जिस शान और शालींता से उससे वर्तलाप किया था उसने उसकी हत्रंती के तारों को जिन्द कृत कर दिया था जीवन में पहली बार उससे समझा कि किसी ओरत पर काबू पाना और चीज है और उसका प्यार पाना बिल्कुल जुदा चीज है मेहमूद पड़ा लिखा अधिक न था पर कवित्व के मर्म को जानता था भावुकता उसमें थी फिर उसका यह वाक्यार्द जब रिदेस और भावतो कोमल और भावुक हो उटता है जीवन में पहली बार उसने एक औरत के सामने आत्मसमर्पन कहने का स्वाद अन्वाव किया था उसका मन प्यार की पीड़ा से कोमल और भावुक हो रहा था इस समय फत्य महमद को निकट पाने के लिए वो बेचायन हो उठा था वही उसका इस समय सबसे बड़ा समर्थ सलाहकार और सेनानायक था दूसरा समय होता तो वो उसके इस प्रकार गायब हो जाने पर संदेह करता परन्तु इस समय वो अधिक सोच विचार नहीं कर सकता था उसने ख्वाजा अब्बास एहमद को बुला कर अपनी चहेती मलिका की सवारी के समंद में सब आवशक आदेश दे दिये और कैदियों के काफिले को आगे कर कूच बोल दिया लशकर में सबसे आगे बाजा गाजा धौसा और निशानका हाथी था उसके पीछे उटनियों पर तुर्के के तिरंदाज थे उसके पीछे अब्बास अपने 500 सवारों के बीच शोबना रानी को ले जा रहा था शोबना के सवारी एक दिगज हाथी पर थी जिस पर सुनेरी अमबारी कसी थी शोबना की सवारी की पीछे हाथियों पर खजाना था और उसकी पीछे अमीर अपने बलूची सवारों से घिरा उंचे काले घोडे पर सवार चल रहा था सबसे पीछे रसद, डेरे तंबू, राशन और बावर्ची, तोशा खाना साई सादी थे अमीर का यह लशकर मीलो लंबा था और राह में जो खेत गाउं बस्ती आती थी, सब उजड़ जाती थी गाउं के निवासी गाउं छोड़ छोड़ कर भाग जाते थे बहुदा बरबर सैनिक अकारण ही जिसे भी पाते, मार डालते, लूट लेते या आग लगा देते कहीं किसी के कोई सुनवाई नहीं थी अध्याय सामंत चौहान सामंत चौहान को अंतिम समय में खंबात का नगर सौपा गया था और जब गंगोर के मेले पर आकरमन हुआ था तो वो अपनी सेना की एक टुकडी लेकर वहाँ लड़ने चला गया था उसके साथ बहुत कम सिपाई थे तिथा मेले में अंगिने तिस्त्री और बच्चे और निरी नागरी के कत्र थे अमीर के बरबर पशू भेडियों की भाती उन पर तूट पड़े थे यह कोई युद्ध न था निर्दय हत्या कांड था इस समय सामन्त ने वेग से शत्रूओं पर धावा बोल दिया था उसने बड़ा कठिन युद्ध किया था और उसका फल यह हुआ कि वह घावों से जरजर होकर भूमी पर गिर गया उसके उपर भी शत्रू, मित्रों की लोथे पड़ गए सामन्त की किसी ने सुधनी ली, वह वहीं अर्धमृत अवस्था में लोथों के नीचे दबा पड़ा रहा रात्री आई और गई, दिन निकला, तब सामन्त को होश आया परंतो उसमें उठने की सामर्थ नहीं थी उसने किसी प्रकार अपने उपर पड़ेवे मुर्दों को हटाया और सीरूचा किया प्यास से उसका कंट सूख रहा था पर जल वहां कहा था, थोड़े ही देर में वह फिर मूर्चित हो गया बहुत देर तक वह मूर्चित पड़ा रहा और इस बार जब उसकी मूर्चा तूटी तो दो पहर दिन चड़ चुका था कीले में मार काट और शोर मच रहा था स्पष्ट था कि शत्रू ने किला दखल कर लिया है वह नहीं जानता था कि घायल महराज चौला देवी और शोबना का क्या परिनाम हुआ चौला देवी और महराज भीम देव के लिए उसके प्राण चटपटा उठे पर बहुत चेश्टा करने पर भी वह उठकर खड़ा नहीं हो सका सिर पर प्रखर सूरे तप रहा था चारो और लोथें सड रही थी चील और गिद्ध मंडरा रहे थे एक भी जिवित प्राणी न था भूक और प्यास से उसके प्राण कंठ गत हो रहे थे और सेर दर्द से फटा जा रहा था गावों का रक्त अंग पर सूक गया था गाव गंदे होकर कसक रहे थे उसने पूरा जोर लगा कर अपना कंधा उकसाया उसने दूर एक स्त्री को लोथों के बीच फिरती पाया कई बार पुकारने की चेश्ठा करने पर ही उसके कंठ से आवाज निकली स्त्री ने सुनकर मुँ उधर उठा कर देखा वह आई वह एक व्रिधा स्त्री थी रोते रोते उसकी आखे सूज गई थी उसने सहारा देकर सामंट को उठा कर खड़ा किया सामंट ने कहा किसे ढून रही हो मा? मेरा बेटा तेरे जैसा ही वीर था तो मा मुझे एक घुट पानी कहीं से पिला दे तो मैं भी तेरे पुत्र को ढूनने में मदद करूंगा व्रिधा का एक छोटा सा फूस का घर पासी था वह ब्रमनी थी उसका पुत्र महाले का पुजारी था गनगोड का मेला देखने आया था घर लाकर व्रिधा ने सामंट को पानी पिलाया फिर थोड़ा दूद भी दिया उसके अंग साफ किये घावों पर पट्टी बांधी इससे आश्वस्त होकर सामंट ने कहा चलो मा तुम्हारे लाल को ढूंडे एकाद लाठी या बास का टुकड़ा हो तो मुझे दे दो नहीं बेटा तू बहुत कमजोर है यहीं आराम कर मैं जाती हूँ नहीं मा मैं साथ चलता हूँ आज न जाने कितनी मा बिना पुत्र की हुई है और तेरा पुत्र मिल जाए तो फिर तो मेरा जीवन ही सार्थक हो जाए दोनों ने फिर लोथों को उलटना पलटना प्रारम किया इस काम में संध्या हो गई परन्तो ब्रह्मणी का बेटा न मिलना था न मिला व्रेधा ने ठंडी सास भर कर कहा ब्रह्मणी हूँ बेटा ब्रह्मण का धन संतोश है अब संतोश ही करूँगी चल घर चले सामंत थकावट से चूर चूर हो रहा था अब और घूमना शक्य न था वो बुड़ी ब्रह्मणी की लाठी का सहारा लेकर फिर उसकी कुटिया में लौट आया बुड़ी ने कहा तू तनिक लेट पुत्र देखू कहीं गाये हाथ लग जाये तो दूद दो कर गरम कर दूँ वा वेस्त भाव से बाहर की ओर चली सामंत बेदम होकर भूमी पर गिर पड़ा उसे गहरी नीद ने धर दबाया जब वृधा ने उसे जगा कर लोटा बर दूद दिया तो उसको पीने से बहुत बल मिला उसने कहा मा आपने मुझे जीवन दान दिया है छत्रिये का बालक हूँ पर तेरा ही पुत्र हूँ मेरा नाम सामंत है समय मिलने पर मैं आपसे फिर मिलूँगा अभी मैं चला पर ब्रह्मणी ने उसे बहुत बाधा दी इस रात्री में जाने देना स्वीकार नहीं किया परन्तु सामंत ने कहा मा रुक नहीं सकता एक बार कीले में अवश्य जाऊंगा और वा लड़कडाते कदम रखता वहां से चला दुर्ग निकट आने लगा वहां किसी भी प्रकार के आदमी का होने का कोई चिन्न न था पद पद पर वा हाफ रहा था पर रुक नहीं सकता था दुर्ग का फाटक तूटा हुआ था वो किसी तरह पार करके भीतर पहुचा चारों और उसने देखा कि किसी जीवित व्यक्ति का वहां कोई चिन्न नहीं था वो जितनी जल्दी संभव हो सकता था पैरों को घसीटता हुआ महल की पौर पर बढ़ा पौर का दर्वाजा भी तूटा पड़ा था उसे देखते ही उसका मन भै और आतंक से काप गया हे भगवान महराज भीम देव और चौला देवी क्या उस दैते के भोग हो चुके हैं वो अंतरनाथ सकरता हुआ एक कक्ष से दूसरे कक्ष में अंधे के भाती हात फैलाए देवी देवी महराज महराज चिल्लाता हुआ उनमत होकर दोड़ने लगा उसे एक ठोकर लगी और वो दिवार से जाटक राया और गिरकर मूर्चित हो गया रात भर वो उस चुन्ने दुर्ग में मूर्चित पड़ा रहा जब मूर्चा भंग हुई तब प्रभात का आलोक गवाक्ष में जहाक रहा था वो फिर अधीर हो उठा एक एक कक्ष गवाक्ष उसने देख लिए आवास लूटा नहीं गया था चॉला देवी के बहुत वस्त्र सामागरी वहीं थे वो उन सबको पलट पलट कर देखने और हाहाकार करने लगा अब उसे इस बात का तनिक भी संदेह नहीं रहा कि महराज भीम देव और चॉला देवी उस दैते के भोग हुए परंतो इसी समय उसके दृष्टी दिवार पर कोईले से लिखी लेख पर पड़ी लेख शोबना का लिखा हुआ था जल्दी जल्दी उसने लिखा था महराज सुरक्षित आबू की राह में हैं बालू का साथ हैं देवी एका की भूमार्ग से गई हैं उनका अनुगम और रक्षा होनी चाहिए शोबना सामन्त की बाच्छे खिल गई जैसे जन्म दरिद्री को निधी मिल गई हो उसने इस बात का एक बार भी विचार नहीं किया कि इस लेख को लिखने वाली शोबना कहां गई उसकी क्या दशा बनी होगी वह तेजी से भूमार्ग की और जाकर उसमें घुस गया उस मार्ग से वह परिचित था दुर्ग में आते ही उसे मार्ग का पता लग गया था वह दूर दर्शिता के विचार से उसमें दूर तक हो भी आया था अब वह भूख प्यास और थकान सब भूल कर उस अंधकार पूर्ण मार्ग पर भरसक दोड़ने लगा वह बहुत बार ठोकर खाकर गिरा बहुत बार उठकर भागा बहुत बार सिर्ष दिवार से जाटकराया पर जैसे उसे इन सब बातों की कोई सुधी न थी वो भागा ही चला जा रहा था अंत में उस अंध गुफा का अंत हुआ प्रकाशकन आया और जब वह नदी तीर के एक परवत्य प्रदेश में बाहर निकला तो सूर्य मध्याकाश में प्रखट तेज विखेर रहा था उसने दोड़कर कल-कल बहती नदी के निर्मल जल पर अपने प्यासे होठ लगा दिये अध्याए नगर सेठ की समाधी खंबात नगर निर्जीव सा हो गया था बहुत लोग अमीर के समुक युद में कटकर मरे थे बहुत नगर छोड़कर भाग गये थे बहुतों को अमीर बंदी बना कर ले गया था खंबात में एक भी ऐसा घर न था जो इस समय समशान का रूप न हो कितने ही घर तो बिल्कुल लुट पीट कर बिल्कुल बरबाद हो गये थे आज उन में दिया जलाने वाला भी कोई नहीं बचा था बहुतों में से रोने पीटने तथा हाई हाई की आवाज आ रही थी किसी का पुत्र, किसी का पती, किसी का भाई, किसी की पतनी, किसी की पुत्री, किसी की पुत्रवधू, महमूद बंदी बना कर ले गया था ऐसा प्रतित होता था मानो सारे नगर पर मृत्यू और अवसाद की काली चाया चा गई हो नगर सेट मदनजी महता एक प्रतिष्ठित और करोडपती व्यपारी थे उनकी यूति पुत्री कंचल लता को किस प्रकार अमीर के बर्बत सिपाही सेठानी की आँखों के सामने ही उठा ले गये थे या आप सबों को गया थे आज प्रभात ही से लोगों की भीड नगर सेट की हवेली के सामने एकत्र होने लगी थी जो लोग नगर छोड़कर भाग गये थे उनमें से बहुत लोटे आ रहे थे नगर में बिजली की भाती ये खबर फैल गई कि नगर सेठ मदंजी महता अपनी प्रतिष्ठा और कुल मर्यादा भंग होने से खिन होकर आज जीवित समाधी ले रहे हैं जो लोग कभी घर के बाहर नहीं निकलते थे वे भी आज अकिर तिन अकल्पिक बाते सुनकर सेठ की घर की ओर दोड़े आ रहे थे ठट के ठट लोग घर के सामने जुट गये परन्तो सेठ की विशाल अट्टालिका में पूर्ण शान्ती और निरवता विराज रही थी आज वहाँ नित्य काम करने वाले दरजनों मुनीम, गुमाष्टे, सिपाही, नौकर चाकर और व्यापारियों की चहल पहल नहीं थी ना आज तराजू पर रुपे और अशर्फियां तौली जाकर थैलियों में भरी जा रही थी ना गुमाष्टे खरे कोटे रुपे परक रहे थे इस समय ऐसा प्रतीत हो रहा था, मानो घर में कोई जीवित पुरुष है ही नहीं सेट के मकान का द्वार उन्मुक्त था, द्वार पर कोई द्वार पाल या मनुश्य नहीं था फिर भी उपस्थित जनों में से किसी का साहस भीतर जाने का नहीं होता था द्वार पर लाल कुमकुम की थाप दीवी थी, आंगन में एक गहरा गढधा खुदा हुआ था उपस्थित भीड में सन्नाटा था, सबकी आखें आसुमों से तर और जीवा जड़ थी किसी को किसी बात की जिग्यासा नहीं थी, सब कोई सब कुछ जानते थे जैसे सब के हाथ किसी दैते ने सी दिये हो, जैसे सब को लकवा मार गया हो प्रतिक व्यक्ति की आसुमों से भरी आखें, चौक में खुदेवे गढधे पर जमीवी थी प्रतिकार, जिग्यासा और कौतुहल की भावना जैसे प्रथम ही उस गढ़े में दफना दी गई थी दीरे दीरे एक व्रिद्ध ब्रमण को आता देख कर सब लोग उत्सुकता से उधर देखने लगे ब्रमण का सब सरीर उगड़ा था, उस पर साफ जनेव चमक रहा था कमर में उज्वल धोती थी, उनकी उम्र बहुत थी, आखें धुन्दली हो गई थी, सिर और मोचों के बाल रूई की भाती सफेद थे ब्रमण का सिर और पैर भी नंगा था, पैर में जूता और सिर पर पगड़ी नहीं थी शोक और विधावस्ता के बोज को मानो ना सहकर ब्रमण सोमदेव लाठी टेकते वे थकित भाव से चले आ रहे थे ऐसा प्रतित होता था, मानो ब्रमण जिधर आ रहे हैं, उसके विपरीद देशा की ओर उनका मन मचल रहा है ब्रमण का मुख बर्फ के समान ठंधा और सफेद हो गया था धीरे धीरे लाठी टेकते वे ब्रमण भीर के निकट आये, सबने उनको चुप चाप मार्ग दे दिया, किसी ने भी उनसे कुछ कहने का साहस नहीं किया प्रिद्य प्रमण ने पौर पर पहुँच कर द्वार पर लाल कुमकुम की थाप देखी, उनकी आँखों से आसु बहने लगे आसु पोच कर वे कुछ देर तक द्वार पर खड़े रहे, उन्होंने अपने कापते वे दोनों हाथ आकाश की और उठाए, आसुमों से दुंदली आखों को सूरे की और फिराया, फिर कुछ होटों ही होटों में कहा उनका कंट स्वर फूटा नहीं, केवल होट फड़क कर रह गये भीड में दो चार गणमान्य नागरिक थे, उनमें से कुछ सेट के संबन्दी और मित्र भी थे उन्होंने आगे बढ़कर ब्रह्मन से धीमे और अवरुद्ध स्वर में कहा उन्हें रोकिये ब्रह्मन ठिटक गए, उनकी आँखों में आसु आगे उन्होंने धीमे किन्तु स्थिर स्वर में कहा नहीं और उन्होंने स्थिर कदम से घर में प्रवेश किया कुछ देर तक सन्नाटा रहा इस समय अंगिनत मनुष्य वहां एकत्र होकर सांस रोके खड़े थे सबने देखा नगर सेठ धीर गती से बाहर आये उन्होंने सफेद पोशाक धारन की थी मस्तक पर केसर का तिलक लगा था उनका मुख भाव विहीन, द्रिष्टी प्रित्वी पर जुकी वी और दोनों हाथ नीचे लटक रहे थे आगे कुल पुरोहित वृद्ध प्रमण, पीछे सेठ क्रमबध, सब नीरव, सब शान्त प्रमुक नागरिक, सेठ, सम्मंधी, सब पौर पर चड़कर भीतर गये नगर सेठ ने कहा भाईयों, कहा सुना माफ, अपनी लाज अपनी आखों में लेकर आज मैं जा रहा हूँ इश्वर आप लोगों को सुखी रखे इतना कहकर सेठ गढ़े में उतर गए वो बीच में रखे एक आसन पर पाल्थी मार कर बैठ गए फिर उन्होंने उच्च स्वर में कहा भाईयों, जो पुरुष अपनी पुत्री की रक्षा नहीं कर सका उसके सेर पर एक एक मुठी धूल डालने की किरपा करो सबसे प्रथम ब्रिधव प्रम्हण ने दोनों मुठी में मिट्टी उठा कर मंत्र पाठ कर मिट्टी डाली उन्होंने सब मनुष्यों को भी मिट्टी डालने को प्रेरित किया आखों से चौधार आसु बहाते और हे देव, हे प्रभु का स्पुट उच्चारन करते सैक्डों मनुष्योंने मिट्टी भरनी प्रारंब कर दी देखते ही देखते नगर सेट मदनजी महता ने जीवित समाधी ले ली इस भायानक कृत्य को देखकर उपस्थित जनता मूर बनी एक दूसरे को देखती रह गी इसी समय आग आग का शोर उठा लोगों ने देखा नगर सेट की विशाल अटाली का भीतर ही भीतर सुलग रही है उसमें से चारो ओर से अगनी की लपटे निकल रही है लोग बाहर भीतर दौडने लगे इसी समय उपर के खंड का मुख्य द्वार खुला उसमें से एक स्त्री मूर्ती आकर खड़ी वी उसके संपूर्ण वस्त्र घी में तर थे और वस्त्रों से आग की लपटे निकल रही थी मानो उसने अगनी कहीं परिधान पहनाओ उसका मुख तेज देदिप्य मान था लटें बिखरी वी थी अचल वानी में उसने कहा जो कोई आग बुझाने का प्रयत्न करे उसे भगवान सोमनात की आन है मेरे पती ने अपना मार्ग चुना और मैंने अपना और प्रतिष्ठा की असाहय ज्वाला में जलने की अपेक्षा इस आग में जीते जी जल मरना हमारा आज सबसे बड़ा सुख है एका एक शत सहस्र कंठ स्वर खुल गये वज्र गर्जना की भाती एक स्वर से सब बोल उठे जै अम्बे, जै सतीमा, जै आग की लप्टों ने घर को चारो ओर से घेर लिया लोग दूर हटकर खड़े होकर अदबुत घटित रिश देखने लगे केवल ब्रिद प्रम्भन वही अडिक खड़े रहे बहुत भारी कडाके के साथ छत गिरी और लोगों ने उसी के साथ एक स्वर सुना जै देव सारी हवेली धाय धाय जल रही थी और उसी के साथ घर पर घर की ग्रे लक्षमी वध में और बालाएं चुप चाप जल रही थी साथ में कुल गुरू भी कहीं हाहाकार न था कहीं रोधन न था एक धीमी आवाज बीच बीच में कुछ देर सुनाई देती रही जै देव, जै जै देव और फिर वह भी बंध हो गई शेश कहानी अगले भाग में कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद